आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज से मैं स्टेट सीरीज शुरू कर रहा हूं। तो ये जो खजाना है, मेरे पास जितनी नॉलेज है, जितनी किताबें मैंने पढ़ी हैं, वो मैं आपको दे दूंगा। हम शुरुआत करेंगे bihar के इतिहास से। मैं सारे राज्यों का, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट हो, इसमें कश्मीर का इतिहास मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूं। शॉर्ट एंड क्रिस्प लेक्चर्स रहेंगे, तो चाहे वो नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे वो यूपी हो, चाहे bihar हो, चाहे केरल हो, सबका इतिहास हम कवर करेंगे और बहुत सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो इतिहास जान जाएंगे तो सब कुछ आप जान जाएंगे, तो भारत के बारे में आपको सब कुछ पता हो जाएगा। तो हम bihar के बारे में जानेंगे। bihar पहला ही इसलिए भी देखिए, इलेक्शंस की तो चलिए वो तो सेकेंडरी रीजन है, लेकिन प्राइमरी रीजन ये है क्योंकि भारत bihar से ही शुरू हुआ और bihar आज देख रहे हैं कि गरीबी के चपेट में है, डेवलपमेंट बिल्कुल है नहीं, नाम मात्र के बराबर है, वहां की पॉलिटिक्स ऐसी रही है। तो ये देख के बड़ा खराब लगता है कि जो bihar इतना ज्यादा बड़ा था, इतना भव्य था, bihar मतलब आज का bihar नहीं है, bihar में वेस्ट बंगाल के कुछ स्टेट्स आते थे, जो आज का वेस्ट बंगाल है ना, बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, ये सब आता था bihar में। तो bihar बहुत बड़ा था। तो आज जब हम देखते हैं कि bihar की ऐसी हालत है, बड़ा दुख होता है देख के। bihar के जो लोग होते हैं वो सबसे मेहनती होते हैं, वहां के लड़के सबसे टैलेंटेड होते हैं, लेकिन उसके बावजूद पॉलिटिक्स ऐसी है। 2005 से अब थोड़ा सा चेंज आया है जब से नीतीश कुमार आए हैं, हालांकि उसमें भी काफी दिक्कतें हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो bihar का इतिहास हम देखेंगे, एक एक चीज को जानेंगे। सोशल मीडिया के जो मेरे अकाउंट्स हैं वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिए हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, तो अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, मैं ट्रैवल जब करूंगा तो अपडेट्स डालूंगा, स्टोरीज डालूंगा, तो इंस्टा पे आप मुझे फॉलो करिए। यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल सकती है कि मैं कहाँ ट्रैवल करने वाला हूँ और आप मुझसे मिल सकते हैं। तो ये है भारत, आप देख लीजिए, ये भारत का मैप है। पहले तो जम्मू एंड कश्मीर एक ही था, लद्दाख जम्मू एंड कश्मीर, अब लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी हो गए। लद्दाख ज्यादा बड़ा है, Ladakh without legislature, Jammu and Kashmir with legislature, ये आपको पता ही है, 370 एब्रोगेट कर दिया गया। bihar आप देख रहे हैं, ये है bihar, ठीक है। एक ऐसा राज्य है bihar जो जिसको वरदान है, जहां पे नदियां जाती हैं, गंगा तो यहीं से होके गुजरती है। bihar बहुत फर्टाइल है, नदियां हैं यहाँ पे, खेत खलिहान है यहाँ पे, कोल माइंस भी है यहाँ पे, मिनरल्स भी अच्छे खासे हैं। पहले झारखंड जब bihar के साथ था तब तो अच्छा खासा, लेकिन वही है ना, पॉलिटिक्स ऐसी रही है, आपके पास अच्छे लीडर्स नहीं होंगे तो आप कुछ कर नहीं सकते। साउथ में आप ये कर्नाटक हो गए, तमिलनाडु, केरल, यहाँ के लीडर्स इतने बेहतरीन थे कि ये हिस्सा बहुत ज्यादा, बहुत तेजी से डेवलप कर गया। वहीं नॉर्थ की बात करें, उत्तर प्रदेश हो गया, bihar हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़, यहाँ पे कभी, हालांकि छत्तीसगढ़ झारखंड तो 2000 में ही बने हैं, उत्तराखंड भी 2000 में ही बना है, लेकिन यहाँ पे भी ऐसे लीडर्स नहीं आए जो इनको डेवलप कर सके। तो लीडर्स की bihar में भयानक कमी रही है। bihar की बात करें तो it is the third largest state by population.
अगर जनसंख्या के मामले में bihar तीसरा सबसे बड़ा राज्य है भारत का। अब आप देख ही सकते हैं उत्तर प्रदेश से ये बॉर्डर शेयर करता है, नेपाल जाना है, कहते हैं ना कि bihar से, bihar से नेपाल की बाउंड्री आप देख ही सकते हैं लगती है, उत्तर प्रदेश से भी लगती है। bihar लंबी बाउंड्री जो है वो नेपाल से शेयर करता है। फिर झारखंड तो पहले bihar का ही पार्ट था, 2000 में झारखंड को अलग कर दिया गया। वेस्ट बंगाल से bihar की बाउंड्री लगती है। ऐसा है ना कि bihar की बात करें तो पहले झारखंड, वेस्ट बंगाल के कुछ पार्ट, उड़ीसा, ठीक है, ये इतना बड़ा, और बांग्लादेश, ये इतना बड़ा था bihar. बाद में फिर सब कुछ बंगाल प्रेसिडेंसी के अंदर आ गया। अभी हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे bihar की आ, कहानी। अब bihar में जो प्लेन्स है, गंगा रिवर, गंगा का फ्लो होता है यहां पे वेस्ट टू ईस्ट। Bihar बहुत ही फर्टाइल रीजन है। तीन मेन कल्चर कल्चरल रीजन्स है यहां पे, मगध, मिथिला और भोजपुर, ये कल्चरल रीजन्स हैं। वर्ल्ड की अगर बात करें तो it is the third most populous sub national entity है। अगर bihar की बात करते हैं तो काफी बड़ा है, अड़तीस डिस्ट्रिक्ट है टोटल। मैप वाइज आप देख लीजिए, ये देख सकते हैं अड़तीस डिस्ट्रिक्ट है टोटल। अब आप देखिए bihar की कैपिटल है पटना, ये रहा पटना। मुजफ्फरपुर बहुत बड़ा, मैं भी मुजफ्फरपुर में एक साल रहा हूं, ठीक है। फिर ये चंपारण, चंपारण में ही तो भैया एक तरीके से भारत का जो मॉडर्न नेशनल मूवमेंट है, जब गांधी जो चंपारण से ही तो शुरू हुआ, बेगूसराय हो गया, समस्तीपुर हो गया, सहरसा हो गया, खगड़िया हो गया, ये आप देख सकते हैं सदर्न डिस्ट्रिक्ट जमुई हो गया, नवादा हो गया, गया हो गया, औरंगाबाद हो गया, कैमूर हो गया, और इधर अगर आप चले जाएं तो किशनगंज हो गया, नेपाल से जो बाउंड्री शेयर करते हैं, अररिया हो गया, सुपौल हो गया, मधुबनी हो गया, सीतामढ़ी हो गया, मोतीहारी हो गया। तो टोटल करके अड़तीस डिस्ट्रिक्ट है। अभी चीफ मिनिस्टर कौन है? चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार। इलेक्शन होंगे, अभी हम bihar के पॉलिटिक्स भी डिस्कस करेंगे। हो सकता है थोड़े लेक्चर्स लंबे हो जाए, कोशिश करूंगा कि मैं सब कुछ कम समय में ही बता दूं, लेकिन हो सकता है लेक्चर्स लंबे हो जाएं। लेजिस्लेचर, आपको पता ही कि भारत, अच्छा बताओ भारत के कित, कितने स्टेट्स में बाई कैमरल है, बाई कैमरलिज्म है। लेजिस्लेचर जो है वो बाई कैमरल है, मतलब अपर हाउस भी है और लोअर हाउस भी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है और लेजिस्लेटिव असेंबली भी है। कितने राज्यों में? चलो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। एक इसमें bihar है। तो अगर हम लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात करें तो उसमें पचहत्तर सीट है। आप मेरे पॉलिटी के लेक्चर देखिएगा, एम लक्ष्मीकांत के लेक्चर देखिएगा, उसमें मैंने बताया कि बाई कैमरलिज्म और लेजिस्लेटिव काउंसिल की हालांकि इतनी नीड होती नहीं है, ये एक तरीके से बनाया जाता है ताकि जो लोग चुन के नहीं आए उनको यहां पे बिठाया जा सके। और दूसरा है आपका लेजिस्लेटिव असेंबली, जिसके लिए इलेक्शंस होते हैं, इसमें दो सौ तिरालीस सीटें, यानी कि अभी जो विधानसभा के चुनाव होंगे तो वो लेजिस्लेटिव असेंबली के होंगे नवंबर में। और आगे एम लगा दीजिए, एमएलए हो गया, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जो चुन के आएंगे। पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी की बात करें तो राज्यसभा की सोलह सीट है और लोकसभा की चालीस सीटें हैं। एरिया वाइज देखें तो भारत का बारहवां सबसे बड़ा स्टेट है ये, अगर एरिया वाइज की बात करें। सबसे ज्यादा यहां पे आपको कौन मिलेंगे? हिंदू, हिंदी लैंग्वेज तो यहां पे बोली जाती है, ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी यहां की, एडिशनल ऑफिशियल है उर्दू। हालांकि यहाँ पे भोजपुरी, मैथिली, मैंने बताया ना कि सब नेशनल एंटिटी दुनिया की third largest sub national entity है, बहुत आपको यहां पे मिलेंगे।
सिर्फ 11.3% जो पॉपुलेशन है वो अर्बन एरियाज में रहती है। ये बहुत ही चौंकाने वाला आंकड़ा है। सेंसस के हिसाब से only 11.3% of the population lives in urban area, जो कि लोएस्ट है, यानी कि ज्यादातर कहां रहते हैं? गांव में। 60% जो बिहारी हैं वो यंग हैं, 25 साल उनकी उम्र है, 25 साल। तो ऑफिशियल लैंग्वेज यहां की हिंदी और उर्दू है, बाकी मैथिली, मगही, भोजपुरी, बिहारी ये सब बोली जाती है यहां पे। अब हम बात करते हैं इतिहास की, तो हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। ये तो मैंने आपको बेसिक बता दिया है बिहार के बारे में, अब हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। देखो, मैं हमेशा कहता हूं कि बिहार से भारत शुरू हुआ। मैं ऐसा क्यों कहता हूं, आज हम जानेंगे। आपको पता ही है कि ये सिंधु रिवर है, इंडस नदी है ये, ठीक है, पूरा। यहां पे इंडस वैली सिविलाइजेशन यहां पे बनी। दुनिया की चार सबसे बड़ी सिविलाइजेशन कौन कौन सी है? सबसे पहले तो इंडस वैली सिविलाइजेशन, नहीं सॉरी, बड़ी, चलो हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बात करते हैं। सबसे पहले हमारी मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, फिर आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन, फिर आपकी Chinese and then Egyptian. Indus valley civilization जो कि 3300 बीसी के अराउंड सिंधु घाटी, जो सिंधु नदी है ना, सारी सिविलाइजेशन नदी, क्योंकि नदी के किनारे ही तो जिंदगी फलेगी फूलेगी। पहले के जमाने में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंप्यूटर थोड़ी ना थे, खेती करना एकमात्र साधन था, तो नदी के किनारे ही, क्योंकि फर्टिलिटी होती थी, खेती होती थी। ancient history पे मैंने पूरे लेक्चर्स कवर किया, आप देख लीजिएगा। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में भी बताया है। तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन 3300 से लेकर 1900 बीसी तक रहा। बीसी एडी में फर्क समझते हैं। 2000, जब मैं बीसी कहूं, जैसे 500 बीसी बोलता हूं, तो 2000 में बस आप 500 प्लस कर दीजिए, यानी कि 2500 साल पहले। अगर मैं 3300 बीसी बोल रहा हूं तो 2000 में आप 3300 प्लस कर दीजिए, यानी कि 5300 साल पहले। तो आज से तकरीबन साढ़े पांच हजार साल पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन आई और ये तकरीबन 1400 सालों तक रही। उसके बाद 500 साल का जब इंडस वैली सिविलाइजेशन का पतन हुआ, बहुत ही डेवलप्ड सभ्यता थी वो तो, तब 500 साल का एक डार्क फेज आया। और फिर हम, फिर हम देखते हैं कि 1400 बीसी के अराउंड, यानी कि आज से चौंतीस साल, चौंतीस सौ साल पहले, साढ़े तीन हजार साल पहले वैदिक सभ्यता आई, वैदिक कल्चर आया। वैदिक पीरियड को भी हम दो में बांटते हैं, कौन कौन से? एक आते हैं हमारे अर्ली वैदिक पीरियड और एक लेटर वैदिक पीरियड। वैदिक पीरियड 1400 से 600 सालों तक, मतलब 1400 बीसी से 600 बीसी तक रहा। हजार आठ सौ सालों तक ये वैदिक पीरियड चला। अब हम ये देखते हैं कि ये वाला जो आपको एरिया दिख रहा है ना, वेदों में भी इसका जिक्र मिलता है। बिहार का वेदों में भी जिक्र मिलता है। किकाता नाम से इसको जाना जाता था। वेदों में भी मगध का जिक्र मिलता है। ये बहुत बड़ी बात है, यानी कि बिहार एक एंशिएंट स्टेट है। जैसे अगर हम एंशिएंट सिटीज की बात करें तो वाराणसी का उल्लेख मिलेगा, ऐसे ही बिहार का भी आपको वेदों में जिक्र मिलेगा।
और आपको पता ही है धार्मिक भारत में नॉन इब्राहिमिक रिलीजन उदय हुए, हिंदुइज्म, सिखिज्म और जैनिज्म, बुद्धिज्म। तो जैनिज्म बुद्धिज्म तो bihar से ही निकले हैं भैया। बोध गया, ये देखो ना किधर गया, <laughs> अच्छा ठीक है ये रहा बोध गया जो है, यहां पे ही तो गौतम बुद्ध को एनलाइटनमेंट ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो bihar तो कल्चरल साइट है, रिलीजियस साइट है, रिलीजियस स्टेट है। यहां से दो धर्म निकले हैं, पहले जैनिज्म फिर बुद्धिज्म। महावीर का भी जन्म तो यहीं जामुई में तो हुआ था। कहां गया जो डिस्ट्रिक्ट है जामुई, यहां पे ही तो हुआ था। तो bihar बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आया आपका महाजनपद। 600 बीसी में आपके महाजनपद आए, 16 महाजनपद थे, नाम दिए हुए हैं, मैंने यहां पे लिखा भी हुआ है, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। ये देखिए महाजनपद, ठीक है, तो ये 16 महाजनपद थे। अब 16 महाजनपद में एक महाजनपद, हालांकि bihar जो आज का bihar है वहां पे भी महाजनपद थे, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि यहां पे फिर महाजनपद के दौरान bihar बहुत फला फूला। इनफैक्ट अगर बात करें bihar की, तो मगध किंगडम की बात करें तो इसको तो जरासंध, जो कि हमारे सेमिक मिस्टिक राजा है, जरासंध का आपको नाम जो है वो महाभारत में राजा थे ना, महाभारत में उनका नाम मिलता है, भीम, जिन्होंने भीम से लड़ाई की थी जरासंध, तो तब से हमको मगध का नाम मिल रहा है। और उन्होंने अपनी कैपिटल राजगीर को, राजगृहा जिसको बोला जाता है एंशिएंट में, आज राजगीर बोला जाता है, उसको बनाया। अब तो एक टूरिस्ट साइट है राजगीर, है कि नहीं? तो ये है, गौतम बुद्ध यहां से निकले, गौतम बुद्ध को बोध गया में एनलाइटनमेंट हुआ। फिर महावीर का भी यहीं पे ही पूरा जो जैनिज्म है वो फला फूला, तो रिलीजियस साइट भी है। अब हम डायनेस्टिक रूल पे आ जाते हैं। ये तो बात हुई दोस्तों महाजनपद की, आप देख ही सकते हैं। अब हम मगध एम्पायर के एक्सपेंशन यानी कि डायनेस्टी रूल पे आ जाते हैं। तो आपको सबसे पहले हर्यंका डायनेस्टी मिलेगी फिफ्थ सेंचुरी बीसी में, और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट शिशुनाग डायनेस्टी मिलेगी, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया? मैंने आपको बताया कि 1400 बीसी से लेकर 600 बीसी तक क्या था, 1400 से 600 बीसी तक वैदिक पीरियड। अब उसके बाद महाजनपद, और इसी दौरान डायनेस्टी भी आने लगी। अब राजा महाराजा उभरने लगे। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हर्यंका, फिर आपकी शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी ने आज के bihar पे रूल किया, ये आप देख सकते हैं। शिशुनाग डायनेस्टी की बात करें, शिशुनाग इसके फाउंडर थे, और ये 684 बीसी यानी कि ढाई हजार साल पहले, मैं लिख देता हूं 684 बीसी में शिशुनाग डायनेस्टी का उदय हुआ। कैपिटल राजगीर थी, बाद में पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र आज का जो पटना वहां शिफ्ट हो गई। उसके बाद इनके बेटे हैं अजातशत्रु, और उसके बाद अजातशत्रु के बेटे नागदशक।
अजातशत्रु ने कैपिटल को पाटलिपुत्र में शिफ्ट किया। तो ये जो डायनेस्टी है ये 200 साल तक चली, 684 से 424 बीसी तक। फिर हम देखते हैं, ये तो महाजनपद चलिए ठीक है, देन हम देखते हैं एक और बहुत बड़ा एम्पायर, नंद एम्पायर है। नंद एम्पायर की बात करें तो 325 बीसीई में महापद्मनंद, हालांकि आपको बता दूं कि ये मिड फोर्थ सेंचुरी बीसी में, ठीक है, मिड फोर्थ सेंचुरी बीसी में इसकी मिड फिफ्थ या मिड फोर्थ इसकी जो है वो स्थापना हुई थी। और ये नंद डायनेस्टी जो है ये तब तक चली जब तक ने मौर्यंस ने टेक ओवर नहीं कर लिया। अब नंद डायनेस्टी की बात करें तो इसको किसने फाउंड किया था? महापद्मनंद। महापद्मनंद ने इसको फाउंड किया था। और उसके बाद धनानंद जो आया, जो कि लास्ट रूलर, रूलर था, यहां से bihar चेंज हो गया। कैसे? नंद डायनेस्टी, नंद वंश जो था, इसके दौरान यहां के लोगों को बहुत दबाया जाता था। तो भैया विष्णुगुप्त कौटिल्य, ठीक है, चाणक्य जिनको बोला जाता है, वो नंद डायनेस्टी गए, नंद एम्पायर गए। और यहां पे धनानंद ने बड़ी बेइज्जती कर दी, भारी बेइज्जती। मैं बहुत लंबी स्टोरी है, मैं थोड़ा स्किप कर रहा हूं। मेरे चाणक्य पे सेपरेट लेक्चर्स हैं, मौर्यंस पे सेपरेट लेक्चर्स हैं, आप देख लीजिएगा। बड़ी भारी बेइज्जती कर दी। तो चाणक्य ने ये कसम खा ली कि बेटा जब तक तुम्हारे एम्पायर को बर्बाद नहीं कर दूंगा तब तक चैन से नहीं बैठूंगा। और वहां से फिर चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को ग्रूम करना शुरू किया। चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो तो छात्र था ना चाणक्य का, चंद्रगुप्त मौर्य खेल खेल रहा था, चाणक्य ने उसको देख लिया कि यार यही राजा बनेगा। और उसके बाद उन्होंने रूल उसको ग्रूम करना शुरू किया। और फिर हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने छोटे छोटे राज्यों को पहले जीतना शुरू किया, कंसोलिडेट किया, और उसके बाद नंद वंश पे आक्रमण करके पूरा का पूरा मगध एम्पायर अपने पास ले लिया। और यहां से शुरू होता है हमारा क्या, मौर्यन एम्पायर। और मौर्यन एम्पायर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के दौरान पूरे भारत पे वर्चस्व स्थापित हो गया चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य ने पहले आधा जीता, उसके बाद बिंदुसार आए, लेकिन जब अशोक आए दो सौ अड़सठ बीसी में, आपको बता दूं मौर्यन एम्पायर 322 बीसी में स्टैब्लिश हुआ। 322 बीसी से लेकर 185 बीसी तक टोटल मौर्यन एम्पायर चला है। तो मौर्यन एम्पायर में सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य आए, उसके बाद आए बिंदुसार, और उसके बाद आए सम्राट अशोक। बिंदुसार के 100 बेटे थे, बहुत सारे बेटे थे उनके। तो बिंदुसार जो थे वो अशोक से बहुत चिढ़ते थे, वो नहीं चाहते थे राजा बने, लेकिन अशोक राजा बने, महाराज अशोक राजा बने। साम दाम दंड भेद उन्होंने अपनाया। अशोक के बारे में मैंने पूरा लेक्चर कवर किया है। दो सौ अड़सठ बीसी में अशोक आ गए। दो सौ बासठ बीसी में कलिंग युद्ध होता है, जब अशोक का पूरा इतना ज्यादा खून ऐसा कहा जाता है कि उसमें खून ही खून, पूरी फील्ड में खून ही खून हो गया था। जो कीचड़ था वो एक्चुअली मांस था, मांस और कीचड़ मिलके एकदम पूरा लाल हो गई थी वो धरती।
तो तब से बौद्ध धर्म जो है वो धारण कर लिया यहां पे सम्राट अशोक ने। और फिर अशोक ने बोला, अशोक चाहते तो पूरी दुनिया जीत लेते, ये बिल्कुल गारंटीड है। अफगानिस्तान तक पहुंच गए थे अशोक, आगे भी चले जाते क्योंकि इतना बड़ा उस समय मौर्यन एम्पायर था। लेकिन अशोक ने अपनी स्ट्रैटेजी बदल दी। उन्होंने बोला कि आज से जो हमारा धर्म फैलेगा वो युद्ध के माध्यम से नहीं, वो हम धर्म के माध्यम, मतलब जो हमारा साम्राज्य फैलेगा वो धर्म के माध्यम से हम फैलाएंगे। तो बहुत सारे मिशनरीज भेजी गई। आज जहां पे भी आपको बुद्धिज्म मिलता है ना, जैसे श्रीलंका में आपको बुद्धिस्ट मिलेंगे, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में आपको बुद्धिस्ट मिलेंगे, चाइना में भी बुद्धिस्ट मिलेंगे। वो क्यों है? अशोक ने मिशन भेजे कि जाओ धर्म का प्रचार प्रसार, प्रसार करो। तो ये शुरुआत हुई बुद्धिज्म के फैलने की, और जैनिज्म का यहीं से डिक्लाइन होना शुरू हुआ। तो ये तो सम्राट अशोक तक की कहानी। तो 232 बीसी में सम्राट, सम्राट अशोक का भी देहांत हो गया। लेटर रूलर्स इतने ज्यादा कोई खास नहीं थे। और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि इतना बड़ा साम्राज्य, इतने बड़े साम्राज्य को संभालने के लिए भी आपको तगड़े लीडर की जरूरत है, वो आए नहीं अशोक के बाद। और 185 बीसी में यह साम्राज्य जो है वो ढह गया, खत्म हो गया। इन्हीं का ही एक जनरल जो था उसने इसको ले लिया। और फिर हम देखते हैं एक नई डायनेस्टी आती है, शुंग डायनेस्टी। शुंग डायनेस्टी, पुष्यमित्र शुंग ने इस, मतलब मौर्यन के बाद वो आया 185 बीसी में। अब फिर दोस्तों पुष्य, पुष्यमित्र शुंग है और उसके बाद भी कुछ ज्यादा खास हुआ नहीं, हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। फिर आए गुप्तास। गुप्तास ने पूरा एरिया अपने कब्जे में लिया और गुप्ता ने, गुप्ता, गुप्तास की बात करें तो पूरे रीजन को, क्योंकि देखिए गुप्ता जो है, पहले घटोत्कच आए, फिर श्री गुप्ता आए, फिर चंद्रगुप्त वन आए। मेन जो गुप्ता का जो रूल है वो चंद्रगुप्त से ही शुरू होता है। चंद्रगुप्त वन आए, फिर समुद्रगुप्त, जिनको विक्रमादित्य समुद्रगुप्त भी, बहुत सारे उन्होंने टाइटल्स लिए। और समुद्रगुप्त को ही रियल एक्सपेंशनिस्ट बोला जाता है क्योंकि उन्होंने एक्सपैंड किया, आधा इंडिया जीत लिया। उस समय तो भारत खैर था नहीं, मतलब ये बहुत बड़ा पीस ऑफ लैंड था। तो समुद्रगुप्त ने एक साइड से जीतना शुरू किया और समुद्रगुप्त, गुप्तास को तो गोल्डन पीरियड बोला जाता ना भारत का, क्योंकि इसी समय महाभारत रामायण की रचना हुई, साइंस बहुत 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 फैली, बड़ी बड़ी नालंदा यूनिवर्सिटी, आपकी विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज यहां पे आई। तो गुप्ता पीरियड जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। लेकिन फिर दोस्तों हम देखते हैं मेडिवियल पीरियड। अब मेडिवियल, ये आप देख लीजिए आराम से, मेडिवियल पीरियड की बात करते हैं। मेडिवियल पीरियड की बात करें तो मेडिवियल पीरियड जब मुस्लिम्स का इन्वेजन हुआ, अब ये जो पीरियड था जब मुस्लिमों ने इन्वेड किया तो bihar को बर्बाद किया, डिस्ट्रॉय किया। नालंदा यूनिवर्सिटी, जब कुतुबुद्दीन ऐबक का एक जनरल था बख्तियार खिलजी, उसने नालंदा यूनिवर्सिटी को पूरा बर्बाद कर दिया, ये आपको पता ही है। फिर मुगल्स है, मुगल्स ने देखिए उसके बाद क्या हुआ, bihar जो है, bihar जो है यहां बंगाल सल्तनत के अंदर आ गया। bihar को मतलब bihar बंगाल के कुछ पार्ट्स उस समय एक ही थे, तो bihar को समय जीतना, बंगाल को जीतना बहुत मुश्किल था।
ठीक है, मुगल्स है, मुगल्स अकबर ने 1576 में बंगाल सल्तनत को सबड्यू कर लिया, लेकिन इससे पहले वो आए थे, आ, क्या नाम था उनका, शेर शाह सूरी। उन्होंने यहां से ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाई, वो भी बिहार से। शेर शाह सूरी भी तो बिहार से बिलोंग करते थे, सासाराम से, तो पूरी ग्रैंड ट्रंक रोड बनवाई। तो जब यहां पे, जब ये इस्लामिक रूल के अंडर था तो बिहार का ठीक ठाक डेवलपमेंट हुआ। मुगल्स के, जब मुगल्स आए तो बिहार को उन्होंने बिहार की इंपॉर्टेंस समझी और अच्छा खासा डेवलपमेंट किया। फिर हम आते हैं ब्रिटिश पीरियड पे। ब्रिटिश पीरियड की बात करें तो ब्रिटिशर ने बिहार को 1764 की जो बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर जो है बिहार से, मतलब पटना से 115 किलोमीटर दूर है, वहां पे यह बैटल लड़ी गई और बिहार जो है फाइनली ब्रिटिशर के पास आ गया। दीवानी राइट्स ले लिए, बंगाल प्रेसिडेंसी स्टैब्लिश हो गई, बिहार बंगाल प्रेसिडेंसी के अंदर आ गया। बंगाल प्रेसिडेंसी के ही तहत जो है बिहार को, क्योंकि इससे पहले राजा महाराजा बिहार में रूल कर रहे थे, ठीक है, महाराज थे यहाँ पे, इस्लामिक रूल था, बंगाल सल्तनत थी, तो बिहार फल फूल रहा था। लेकिन ब्रिटिश पीरियड ने भी बिहार में अच्छा खासा डेवलपमेंट किया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार के जो महाराजा थे उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पार्ट लिया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ही हम देखते हैं कि जब सब कुछ क्राउन के अंदर आ गया, कंपनी राज अबॉलिश हो गया, हम देखते हैं जो बिहार का रियल डेवलपमेंट शुरू हुआ। अब अंग्रेज आए, अब ऐसा वैसे तो अंग्रेजों ने बहुत बुरी हालत कर दी थी बिहार की, लेकिन कुछ यहां पे डेवलपमेंट भी किए, ठीक है। 1912 में हम देखते हैं कि बिहार और उड़ीसा को, तब रियल बिहार बना, उड़ीसा को अलग कर दिया, 1905 में ऑलरेडी बंगाल को अलग कर दिया था, तो 1912 में अल्टीमेटली बिहार को अलग किया उड़ीसा से काट के और पटना कैपिटल बनाई। तब जब 1912 में यह चीज हुई तब ब्रिटिशर ने, हम देखते हैं कि नए नए कॉलेजेस बनवाए यहाँ पे, प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज बनवाया, पटना कॉलेज बनवाया, यहाँ पे सेक्रेटेरिएट की स्थापना हो गई, यहाँ पे साइंस कॉलेज बनवाया। तो education क्षेत्र में बिहार का उदय हुआ। अब दोस्तों बिहार में हमारे इंडिपेंडेंस मूवमेंट भी शुरू हुए। 1917 में राजकुमार शुक्ला हो गए, राजकुमार शुक्ला पहुंचे थे ना गांधी जी के पास, तो राजेंद्र प्रसाद भी बिहार से ही आते हैं, राजेंद्र प्रसाद, राजकुमार शुक्ला और गांधी जी सब चंपारण गए। अब जब चंपारण गए तो वहां से ही एक तरीके से हमारा जो मॉडर्न इंडिपेंडेंस मूवमेंट है वहीं से तो शुरू हुआ, क्योंकि चंपारण की जो जीत थी वो सबसे बड़ी जीत थी। ब्रिटिश सरकार झुक गई, मुजफ्फरपुर कोर्ट में ही तो मुकदमा चलाने से इतनी बाहर भीड़ हो गई थी गांधी जी को बचाने के लिए कि हालत खराब हो गई थी यहाँ पे मजिस्ट्रेट की। और चंपारण सत्याग्रह बहुत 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 ज्यादा सक्सेसफुल हुआ। उसके बाद और भी यहाँ पे बिहार में, हालांकि उस समय तक बिहार की कंडीशन, लोगों की कंडीशन यहाँ पे बहुत अच्छी नहीं थी, तो बड़े बड़े लीडर्स जो हैं यहाँ पे उदय हुआ है, बिहार से निकले हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमको आजादी मिल गई 1947 में। अब जब 1947 में आजादी मिली तब दोस्तों हम यहां पे देखते हैं कि पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा को अगर हम बात करें तो हम चार फेज में डिवाइड करते हैं। पहले हम बात करते हैं 1946 से लेकर 1961 तक। 1946 में इंटरिम गवर्नमेंट बनी। अब यहां पे दो लीडर्स की बात करनी बहुत ज्यादा जरूरी है।
जो जिन्होंने बिहार को 15 साल तक जबरदस्त डेवलप किया। इंडियन नेशनल कांग्रेस को बहुमत मिली 1946 से लेकर 61 तक इंडियन नेशनल कांग्रेस की सरकार। वो दो लीडर हैं, एक हैं अनुग्रह नारायण और दूसरे हैं कृष्ण सिंह। कृष्ण सिंह जो थे वो चीफ मिनिस्टर रहे 1946 से 61 तक, और अनुग्रह नारायण जो हैं वो यहां के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर रहे। और यहां पे ये इन ये इन्होंने एक एग्जाम्पल सेट किया, 15 साल तक कल्चरली एजुकेशनली बिहार को अच्छा खासा डेवलप किया। ऐसा लग रहा था कि बिहार सारे राज्यों को पीछे छोड़ देगा। कृष्ण सिंह जो हैं उनको तो बिहार केसरी बोला जाता है। अनुग्रह नारायण ने तो इतना बेहतरीन काम किया बिहार में कि क्या बताएं। 1961 तक हुआ, लेकिन 1961 के बाद दोस्तों चीजें बदल गई। अब 1946 से लेकर 61 तक जब भी एक स्टेबल सरकार रहेगी तब तक बहुत बढ़िया रहेगा। तो 1961 तक तो स्टेबल सरकार थी, लेकिन 1961 से लेकर 1990 तक कोई भी जो चीफ मिनिस्टर है वो अपने 5 साल पूरे कर ही नहीं पाया। लगातार यहां पे चीफ मिनिस्टर बदलते रहे। अब बात करते हैं 1962 के इलेक्शन की, थर्ड असेंबली इलेक्शन। यहां से दोस्तों चीजें गड़बड़ होनी शुरू हो गई। स्टेबल सरकार अब नहीं रहेगी। जिस जो बिहार मैंने बताया ना, बिहार में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यहां पे जो सरकारें हैं वो स्टेबल नहीं रही हैं। बहुत कम ऐसे स्टेट हैं जहां पे पॉलिटिक्स एज अ करियर देखा जाता है। बिहार एक ऐसा स्टेट है, वहां पे आज भी गली गली में आपको राजनीति देखने को मिल जाएगी, क्योंकि पॉलिटिक्स वहां के खून में है। पॉलिटिक्स को यहां पे आप देखेंगे कि बिहार के युवा अट्ठावन परसेंट पच्चीस साल के नीचे हैं और सबकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं आपको देखने को मिल जाएंगी यहां पे। और ये अच्छी भी बात है क्योंकि यंग लीडर्स को तो आने आगे आना ही चाहिए। 1962 से लेकर 67 तक थर्ड असेंबली इलेक्शन हुए। अब इस समय कांग्रेस को बहुत कम सीटें मिली, 185 सीटें मिली, 318 सीटें थी टोटल। अब यहां पे आए सबसे पहले विनोदानंद झा, फिर आए कृष्ण वल्लभ सहाय, ठीक है। तो अब ये दो चीफ मिनिस्टर जो थे ये 1967 तक रहे, 1962 से लेकर 67 तक। फोर्थ असेंबली इलेक्शन हुए, फोर्थ असेंबली इलेक्शन हुए 1967 में। अब देखिए जरा, 1967 से लेकर 69, दो साल के अंदर अंदर महामाया प्रसाद सिन्हा, सतीश प्रसाद सिंह, बीपी मंडल, भोला पासवान, ये सिर्फ दो साल के अंदर अंदर हुए हैं फोर्थ असेंबली इलेक्शन में। 1969, देखिए 1967 से 69 तक चार चीफ मिनिस्टर है बिहार में। और यहां पे किसी को देखिए, अब जो है ना, हर किसी को अपनी जो उनकी इच्छाएं हैं वो पूरा करना है। अब यहां पे डेवलपमेंट से फोकस हट गया है और सीधा पॉलिटिक्स पे आ गया है। और अब बिहार का पतन जो है वो धीमे धीमे शुरू होगा। अब यहां के लोग जो हैं, और ध्यान रखिएगा अभी झारखंड जो है ना वो भी बिहार के पास है, झारखंड को भी अलग नहीं किया गया है, तो झारखंड की तो और बुरी हालत है। फिफ्थ असेंबली इलेक्शन हुए, 1969 से लेकर 1972 तक फिफ्थ असेंबली इलेक्शन, मतलब तीन साल का कार्यकाल रहा। अब देखिए, हरिहर सिंह, भोला पासवान शास्त्री, प्रेसिडेंट रूल लगा कुछ टाइम के लिए, दरोगा प्रसाद, कर्पूरी ठाकुर, भोला पासवान शास्त्री फिर से, फिर से छह चीफ मिनिस्टर का आना जाना हुआ तीन साल के अंदर अंदर। किसी ने भी पांच साल तो छोड़िए, एक साल भी पूरा नहीं कर पाए। सिक्स्थ असेंबली इलेक्शन हुए 1972 में। 1972 में जो सिक्स्थ असेंबली इलेक्शन हुए, यहां पे फिर से इंडियन नेशनल कांग्रेस जीती। अब 318 में से 167 सीट जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस लेके आई। तो यहां पे जगन्नाथ मिश्र, मतलब सबसे पहले केदार पांडे और फिर जगन्नाथ मिश्र को चीफ मिनिस्टर बनाया गया। 1972 से लेकर 1977 तक ये पांच साल की सरकार चली। फिर 1977 में जनता पार्टी आई, अब वो आपको पता ही है। इसी दौरान 1975 में एक बहुत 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 बड़ा इवेंट होता है। 1975 में हुआ जेपी मूवमेंट। जेपी मूवमेंट बिहार में भी फैला, टोटल रेवोल्यूशन का नारा दिया गया। जेपी मूवमेंट पे पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देखिएगा। ये जो मूवमेंट था बिहार में, उस समय बिहार में बहुत ज्यादा करप्शन था, मैंने बताया पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी हद से ज्यादा थी बिहार में। गुजरात में नव नव निर्माण मूवमेंट जो है वो ऑलरेडी बहुत सक्सेसफुल हो गया था, वही जहां पे मोदी जी ने नव निर्माण निर्माण मूवमेंट का नेतृत्व किया था, वहां से ही स्टूडेंट मूवमेंट था ना वो, और गुजरात में सरकार चली गई थी, तो वो बिहार में भी आया, सेम मॉडल पे बिहार में भी मूवमेंट शुरू हुआ और वो बहुत ज्यादा सक्सेसफुल हुआ। और 1975 से चीजें बिल्कुल बदल गई, क्योंकि 1975 में जो स्टूडेंट मूवमेंट हुआ, जिसमें स्टूडेंट स्टूडेंट यूनियन के लीडर कौन थे? लालू प्रसाद यादव। बड़े बड़े नेता, आज के जो आप शीर्ष के नेता देख रहे हैं ना, वो बिहार बिहार मूवमेंट से ही निकले, जो 1975 में शुरू हुआ, जेपी ने शुरू किया। लालू प्रसाद यादव, आपके रामविलास पासवान, नीतीश कुमार, सुशील मोदी, ये सब और बहुत सारे नेता यहां से ही निकले। ये जो मूवमेंट शुरू हुआ, ये सब यंग और डायनेमिक थे। और लालू प्रसाद यादव एक नेता, सबसे बड़ा इसमें नाम बना लालू प्रसाद यादव, जो कि एक नेता के रूप में बहुत जल्दी ऊपर गए। अब सेवेंथ असेंबली इलेक्शन हुए 1977 में, पासा पलट गया दोस्तों। 1975 में पूरे देश भर में मूवमेंट चल रहे थे, इमरजेंसी लग गई। अब इमरजेंसी के बहुत सारे और भी कारण थे, राज नारायण ने जो केस कर दिया था, फिर इंदिरा, फिर 1975 में यही जो जेपी का पूरा का पूरा मूवमेंट था, और भी बहुत सारी चीजें, इंदिरा गांधी को जेल जाने का डर, जिसकी वजह से 1975 में इमरजेंसी लगा दी। दो साल बाद इमरजेंसी हटी, 1977 में सेवेंथ असेंबली इलेक्शन हुए, जनता पार्टी जीती। मैं आपको बताता हूं, 1977 में 324 सीटों पर इलेक्शन हुए थे, पता है कितने लिए थे जनता पार्टी ने? 214। सुपड़ा साफ कर दिया था जनता पार्टी में। और फिर जनता पार्टी से 1977 में कर्पूरी ठाकुर, जो कि कमाल के नेता हैं, कर्पूरी कर्पूरी ठाकुर एक बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से आते थे, साइकिल से चलते थे, लेकिन पूरे बिहार को बदल के रख दिया था, गजब की लेगेसी छोड़ी थी।
नीतीश कुमार जो है ना, कर्पूरी ठाकुर भैया बहुत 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 बड़ा योगदान है। बड़े बड़े लीडर्स कर्पूरी ठाकुर का दामन पकड़ के चलते थे, बहुत बड़े बड़े लोगों को कर्पूरी ठाकुर चुनाव में, पॉलिटिक्स में लेके आए। तो कर्पूरी ठाकुर हो गए, राम सुंदर दास हो गए, ये 1977 से लेकर 1980 तक जो सेवेंथ इलेक्शन, क्योंकि तीन साल तक सरकार चली, तो ये जो असेंबली इलेक्शन हुए थे तीन साल तक, पहले कर्पूरी ठाकुर चीफ मिनिस्टर बने, फिर राम सुंदर दास, फिर 1980 से अब दोस्तों बड़ा खत, मतलब 1980 में भी बहुत, देखिए जगन्नाथ मिश्र का जो कार्यकाल है बहुत अच्छा नहीं था। तो 1980 में एट्थ असेंबली इलेक्शन हुए, 1980 से लेकर 1985 में जगन्नाथ मिश्र यहाँ पे चीफ मिनिस्टर बने और फिर चंद्रशेखर सिंह सिंह बने। जगन्नाथ मिश्र का जो बहुत अच्छा कार्यकाल नहीं रहा है, काफी बिहार में कोई डेवलपमेंट हुआ ही नहीं। 1990 में दोस्तों, 1990 में जब इलेक्शन हुए, टेंथ असेंबली इलेक्शन, तब चीजें बदल गई। लालू, मैंने बताया कि देखिए एक और आपको चीज बताता हूं कि ये जो 1970 से लेकर 1990 तक बिहार में भयानक वायलेंस भी हुआ, यहां पे बाहुबलियों का उदय हुआ। बिहार में आपको सबसे खतरनाक बाहुबली, बिहार यूपी में बाहुबली मिलेंगे। चुनावी चुनावी मशीन जो थी पूरी गड़बड़ा गई, नाइनटीन नाइंटीज़ में तो पूरी गड़बड़ा गई। जैसे आपने मूवी में देखा होगा कि जब चुनाव होते हैं ना, एकदम फायरिंग होती है, फायरिंग होती है तो बम फेंके जा रहे हैं, ऐसा ऐसा होता था बिहार में। बूथ कैप्चरिंग होती थी, बूथ कैप्चरिंग। चुनाव जो थे वो ऐसे जीते जाते थे कि मान लो युद्ध लड़ रहे हो, और भयानक यहां पे वायलेंस हुआ। बिहार में कई जगह दंगे हुए। अभी बिहार के जो डीजीपी है गुप्तेश्वर पांडे, उनका एक इंटरव्यू है लल्लन टॉप पे, आप सुनिएगा। उन्होंने दो घंटे का इंटरव्यू दिया, उसमें बताया है कि कैसे बिहार जो है वो उस समय वायलेंस की चपेट में था। भागलपुर में 1989 में आपको पता ही है भयानक दंगे हुए थे 1989 में, भागलपुर किलिंग्स तो फेमस है, और इससे पहले भी कई जगह दंगे हुए, कई जगह हिंसा फैली, ठीक है। तो बिहार जो है इस समय दंगे मतलब हिंसा की चपेट में था। यहां पे खुले आम हिंसा होती थी और इतना रिपोर्ट नहीं होता था, रिपोर्ट नहीं होता था तो और बड़ी प्रॉब्लम थी, क्योंकि उस समय सोशल ना सोशल मीडिया था और ना ही मीडिया इतना ज्यादा डेवलप्ड था। न्यूज़पेपर भी आता था कोई साइड में कहीं बिहार का जिक्र होता था, और बड़ी बुरी हालत थी। बूथ कैप्चरिंग हुई इस, इस बार, बहुत सारी बूथ कैप्चरिंग हुई, और इसी दौरान जनता दल का उदय हुआ। जनता दल जो कि लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, इन सबकी पार्टी थी। नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव पहले बहुत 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 अच्छे दोस्त थे, लेकिन लालू प्रसाद यादव, सुशील मोदी बताते हैं कि लालू प्रसाद यादव के साथ बहुत मुश्किल है काम करना। इस सुशील मोदी के वर्ड है, याद रखिएगा, वो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं बिहार के। और सुशील मोदी बताते हैं कि लालू प्रसाद यादव के साथ, लालू प्रसाद यादव का एक अलग ही कैरेक्टर है, आपको पता ही है। लालू प्रसाद यादव एक कमाल के नेता हैं, कुछ भी कहिए, यादवों का वोट आज भी उनको जाता है। बिहार में कास्ट पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा होती है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि बिहार डेवलप नहीं कर पाया। बिहार में कहावत है ना, you don't cast your vote, you vote your caste. आप वोट को कास्ट नहीं करते, आप अपनी कास्ट को वोट देते हैं।
और ऐसा इसलिए है क्योंकि बिहार में ध्रुवीकरण बहुत हुआ है। तो लालू प्रसाद यादव जो हैं, मुस्लिम और यादवों का वोट जो है वो लालू प्रसाद यादव को जाता था और लालू प्रसाद यादव इसको भुनाने में पूरी तरीके से कामयाब हो गए। गजब के नेता थे, लेकिन डेवलपमेंट के क्षेत्र में लालू प्रसाद यादव असफल साबित हुए। 1990 से लेकर उन्नीस सौ दो हज़ार पांच तक 15 साल तक पहले जनता दल था, फिर 1995 में नीतीश कुमार अलग हो गए लालू प्रसाद। मैंने बताया ना कि सुशील कुमार मोदी बोलते हैं कि लालू प्रसाद यादव के साथ कोई ईमानदार आदमी काम नहीं कर सकता, बहुत मुश्किल है उनके साथ काम करना। याद रखिएगा, मेरे वर्ड्स नहीं है, उनका इंटरव्यू मैं देख रहा था सुशील कुमार मोदी का। तो ये जो पीरियड था 1990 से लेकर 2005 तक, ये बिहार का एक बहुत अच्छा फेज नहीं था। इसी दौरान मैं भी बिहार में था दोस्तों, आपको बता दूं 2002 में मैं मुजफ्फरपुर में एक साल रहा था। उस समय मैं फिफ्थ क्लास में था, मेरे पिताजी की पोस्टिंग वहां हुई थी। इसी समय गुंडागर्दी भी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। मेरे पिताजी ने खुद महसूस किया था, मैंने आपको बताया अभी, सुबह जाते थे उनकी टूरिंग जॉब थी, शाम को आते थे तो उनको खुद भी डर रहता था कि यार कहीं ऐसा ना हो कि कोई प्रॉब्लम हो जाए, क्योंकि उस समय बहुत ऐसे केसेस आते थे। अब आपको पता ही है कि देखिए लालू प्रसाद यादव के ऊपर घोटाले भी लगे, मतलब घोटाले के आरोप भी लगे। पहले लालू प्रसाद यादव 1995 तक चीफ मिनिस्टर रहे, फिर मतलब 1990 से लेकर 1995 तक असेंबली इलेक्शन हुए, मतलब 1990 में असेंबली इलेक्शन हुए और इसमें जनता दल चुन के आई, वन एक सौ बाईस सीटें जीती 324 में से। उन्नीस सौ पंचानवे की बात करें, फिर से इलेवेंथ असेंबली इलेक्शन हुए तो 325 में से एक सौ वन सिक्सटी सेवन सीटें जीती। इसी दौरान जो है नीतीश कुमार अलग हो गए और हम देखते हैं कि लालू प्रसाद यादव एकला चलो रे 1967 में जनता दल हो गई राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी, जो इस समय बिहार की सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बड़ी मतलब one of the biggest party है, आरजेडी बन गई। अब जब आरजेडी बनी राष्ट्रीय जनता दल उन्नीस सौ सत्तानवे में, तो लालू प्रसाद यादव यहाँ पे चारा घोटाला, तो वो तो इलेक्शन लड़ नहीं सकते भाई, उनका तो क्राइम रिकॉर्ड हो गया। तो फिर राबड़ी देवी को उन्होंने चीफ मिनिस्टर बना दिया, जो कि लालू प्रसाद यादव की पत्नी है। अब वही मैंने बताया ना कि 2000 से 2000 में फिर से ट्वेल्थ असेंबली इलेक्शन हुए। अब अभी तक 324 सीटों पे इलेक्शन होते थे, लेकिन 2000 में झारखंड को काट के अलग कर दिया तो दो सीट पे इलेक्शन हुए। अब 2000 में दो सीट पे इलेक्शन हुए, 2000 में फिर से आरजेडी जीती 103 सीटें और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 14 सीटें, तो आरजेडी और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मिलकर सरकार बनाई। और मैं आपको बता रहा हूं 1990 से लेकर 2005 तक यहां पे बाहुबलियों का जो उदय हुआ और गुंडागर्दी बहुत ज्यादा बढ़ी। बिहार का डेवलपमेंट बिल्कुल नाम मात्र का हुआ, किसी चीज में बिहार ने डेवलप नहीं किया एक्सेप्ट वायलेंस। ये 15 साल का एक ऐसा पीरियड था जो बिहार बहुत ज्यादा पीछे चला गया 2005 तक। फिर 2005 में भैया थर्टींथ इलेक्शन हुए और 2005 में जननायक नीतीश कुमार, देखिए नीतीश कुमार कुछ भी कहिए, एक चीज तो मैं बिल्कुल कहूंगा कि नीतीश कुमार ने हां बहुत ज्यादा खामियां भी हैं उनमें, जितना डेवलप करना चाहिए था उतना नहीं किया, अवसरवादी वो भी हैं, लेकिन बिहार को काफी हद तक उन्होंने सुधार दिया है।
2005 में जनता दल यूनाइटेड जेडीयू, नीतीश कुमार ने अपनी पार्टी बना ली और उतर गए इलेक्शन में। नीतीश कुमार की कहानी बहुत ही कमाल की है, बहुत टॉपर थे नीतीश कुमार। आपको बता दूं, मैथ्स में 100 में 100, इंजीनियरिंग कॉलेज से पढ़े थे वो, पटना इंजीनियरिंग कॉलेज से। और, और ये जो कॉलेज था इसमें कमाल के मतलब नेता भी थे नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार के बारे में ये फेमस था कि ये सीधा मुंह पे बोलते हैं। नीतीश कुमार की शादी का किस्सा भी बहुत ज्यादा फेमस है। नीतीश कुमार एक्चुअली क्या था कि नीतीश कुमार भी पॉलिटिक्स में आना चाहते थे, लेकिन बार बार चुनाव, दो बार चुनाव हार गए। तो नीतीश कुमार की जो वाइफ है, पहले तो इन्होंने अपनी वाइफ से जब ये शादी वैसे करना नहीं चाहते तो सोशलिस्ट लीडर थे नीतीश कुमार, लेकिन बाद में क्या हुआ कि जब शादी करने गए तो पता चला कि इनके परिवार में उस समय दहेज बहुत मांगा जाता था, आज भी मांगा जाता है। नीतीश कुमार ने साफ मना कर दिया। नीतीश कुमार ने बोला कि दहेज कोई नहीं लेगा, बस अगर दहेज लोगे तो मैं शादी नहीं करूंगा। और शादी बहुत ही उस समय दोस्तों जानते हैं नाइनटीन नाइंटीज़ में शादी एक महीने बाद है तो एक महीने पहले से ही बाराती आ जाते थे, भीड़ लग जाती थी। लेकिन उसके बावजूद नीतीश कुमार ने बिल्कुल भी सेलिब्रेशन नहीं किया, बहुत ही सिंपल शादी की मंजू देवी से। तो नीतीश कुमार जब तीसरी बार इलेक्शन लड़ने गए, चंद्रशेखर ने उनको पैसे दिए। चंद्रशेखर बहुत मदद की नीतीश कुमार, कमाल के नेता थे चंद्रशेखर, कभी मिनिस्टर नहीं बने, सीधा प्राइम मिनिस्टर बने। तो नीतीश कुमार को बहुत ज्यादा हेल्प की चंद्रशेखर ने, और नीतीश कुमार ने उस समय दो बार इलेक्शन ऑलरेडी हार चुके थे, तो मंजू देवी से वादा किया था अपनी वाइफ से कि अगर मैं तीसरी बार हारा तो मैं इलेक्शन छोड़ दूंगा, मतलब राजनीति छोड़ दूंगा। लेकिन वो जीत गए। और उसके बाद फिर 1985 से लेकर अभी तक नीतीश कुमार ने कभी पीछे मुड़ के देखा ही नहीं। और 2005 में नीतीश कुमार का उदय हुआ। 2005 से लेकर 2010 तक, 2005 में जनता दल जेडीयू ने दो में से एक सीटें जीती। नीतीश कुमार चीफ मिनिस्टर है, बहुत डेवलपमेंट किया काफी। देखिए बिहार बहुत पीछे चला गया था तो नीतीश कुमार ने काफी ऐसे प्रोग्राम चला तो बहुत बढ़िया थे। ग्रोथ रेट बढ़ा नीतीश कुमार के समय में, लॉ एंड ऑर्डर पे बहुत ज्यादा नकेल कसी, बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिसमें बिहार डेवलप नहीं भी किया, लेकिन फिर भी अच्छा कार्यकाल रहा ये 2010 तक। 2010 में फिफ्टींथ इलेक्शन हुए, अगेन नीतीश कुमार जीते। आ, काम इतना बढ़िया था कि फिर लोगों ने नीतीश कुमार को प्यार दिया। दो में से 206 सीटें नीतीश कुमार की जेडीयू और एनडीए, इन दोनों ने मिलके, आपको बता दूं कि जेडीयू और एनडीए ने, एनडीए ना नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये बीजेपी का जो घटक दल है, ठीक है, बीजेपी का जो दल है, पूरा ग्रुप जो बीजेपी के साथ मिलके सरकार बनाता है, तो इसमें जेडीयू भी है। तो जेडीयू और एनडीए ने मिलके 2010 के इलेक्शन में दो में से 206 सीटें जीती, जिसमें जेडीयू को 115, बीजेपी को इक्यानवे सीटें मिली। और फिर से नीतीश कुमार की सरकार आ गई। और 2015 में सिक्सटींथ असेंबली इलेक्शन हुए, तब यहां पे जेडीयू ने मतलब दो में से एक सौ इकतीस सीटें जीती। अब 215 में दोस्तों कहानी बड़ी कॉम्प्लेक्स है, हालांकि मैं उसमें नहीं चलिए मैं आपको बता ही देता हूं। देखिए नीतीश कुमार ने बोला था कि अगर नरेंद्र मोदी आएंगे तो मैं छोड़ दूंगा, आ, आ, मतलब मैं फिर एनडीए छोड़ दूंगा। अब हुआ क्या कि 2014 में नरेंद्र मोदी जीत गए, तो नरेंद्र मोदी बन गए प्राइम मिनिस्टर, तो नीतीश कुमार बीजेपी से हट गए।
अब बीजेपी से हट गए, इन जब इलेक्शन हुआ 2015 का, तो नीतीश कुमार की जेडीयू को खाली इकहत्तर सीटें मिली। भाई दो सीटें, आपको सरकार तो बनानी है ना, तो इन्होंने आरजेडी का सहारा ले लिया। तो जो लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार उन्नीस सौ पंचानवे में अलग हो गए थे, वो 2015 में दोबारा साथ में आ गए। यही तो नीतीश कुमार के ऊपर आरोप लगते हैं कि भैया आपने ऐसा क्यों किया, अगर आप इतनी आइडियलिस्ट राजनीति करते हो। अब फिर उसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि आरजेडी भैया डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर यहां पे तेजस्वी यादव को बनाया, जो कि लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं, तो वहां पे फिर बिल्कुल तालमेल था ही नहीं तेजस्वी यादव का। तेजस्वी यादव बिल्कुल मिसमैनेजमेंट कर रहे थे, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगता था। और नीतीश कुमार ने फिर क्या किया, नीतीश कुमार ने यहां पे फिर दोबारा बीजेपी के साथ हाथ मिला लिया। सुशील कुमार मोदी इस समय डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं। अब 2020 में चुनाव होने वाले और देखते हैं कौन जीतता है। फिलहाल तो यही कयास लगाया जाना है कि बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी क्या एकदम बहुत ज्यादा यही है कि यहां पे तीन बड़ी पार्टियां आरजेडी, चार बड़ी पार्टियां आरजेडी, जेडीयू, बीजेपी और इंडियन नेशनल कांग्रेस। आरजेडी बड़ी पार्टी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस का दबदबा अब मतलब अगर आप देखें ट्रेंड एनालाइज करें, मैंने आपको बताया भी, तो काफी हद तक खत्म हो चुका है। आरजेडी एक ऐसी पार्टी जो जेडीयू को टक्कर दे सकती है, वही लालू प्रसाद यादव की पार्टी। लेकिन अभी भी दोस्तों बहुत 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 एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि बहुत मुश्किल है कि जेडीयू और बीजेपी दोनों साथ में इलेक्शन लड़ रहे हैं और ये हार जाएं। फिलहाल देखेंगे नवंबर में क्या होता है, क्योंकि इलेक्शंस में कुछ भी हो सकता है। ये दोस्तों बिहार का इतिहास था, आई होप आपको पसंद आया होगा। मैंने बिहार का इतिहास समझा दिया है एंशिएंट से लेकर अभी तक। आप भी पढ़िएगा, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.